तो आज के इस video में हम बात करने वाले हैं S T R versus T H U, Adelaide Striker versus Sydney Thunder. Big Bash League का ये मैच नंबर नौ है। इसके पहले जो है आठ मैचेस हुए थे। यहाँ पर एडिलेड स्ट्राइकर की क्या प्लेइंग इलेवन रहेगी, क्योंकि इनकी प्लेइंग इलेवन अभी कंफर्म नहीं है। दूसरी तरफ आपको Sydney Thunder की प्लेइंग इलेवन बताऊंगा और प्लेयर के स्टैट्स भी बताऊंगा, बढ़िया बढ़िया प्लेयर्स कौन से रहेंगे, सभी कुछ इस video में हम बताएंगे आपको और dream11 की टीम भी बनाएंगे। तो video को पूरा देखिएगा। उससे पहले आपको मैं बता दूं कि गाइस टेलीग्राम का चैनल जो कि सबसे ज़रूरी रहेगा, टेलीग्राम का चैनल आप जरूर से ज्वाइन करें। video के डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक डाल रखी है। देखिए टेलीग्राम पर आपको जो है टॉस की information, playing eleven, dream eleven team सभी चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। तो video के डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram Channel की लिंक मिलेगी, जरूर से जो है ज्वाइन करिएगा। डायरेक्टली हम मैच के बारे में बात करते हैं। Adelaide striker versus Sydney Thunder, ये मैच नंबर जो है आठ है, नौ नहीं है, आठ है। सात मैचेस इसके पहले हुए थे। एक बज के पैंतालीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा। Adelaide Oval Adelaide के वेन्यू पे जो है मैच होने वाला है। यहाँ की अगर मैं पिच रिपोर्ट की बात करूँ, बैलेंस पिच है, यानी कि जो है बैट बॉल अच्छी देखने के लिए मिलती है। यहाँ पर अगर आप देखोगे ना तो बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने लास्ट के जो है मैचेस में नौ मैच जो है विन किए हैं और आठ बार जो है बैट सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है लास्ट के अट्ठारह मैचेस में। एवरेज स्कोर 153 का है। जो भी टीम यहाँ पे टॉस विन करेगी वो जो है बॉलिंग लेना पसंद करेगी, यानी कि फील्डिंग करके जो है चेसिंग करना एक अच्छा आइडियल ऑप्शन रहने वाला है, तो वही जो है प्रेफर करेगी। video को लाइक नहीं किया मेरे भाई तो video को लाइक जरूर से करें यार, आपका एक लाइक चैनल को सपोर्ट करेगा, हमें मोटिवेशन मिलेगी, तो video को लाइक आप जरूर से कर दिया करें। वेन्यू स्टैट्स की बात करी जाए, इस वेन्यू पे टोटल जो है उनहत्तर मैचेस हुए हैं। इकतालीस बार बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया है, अट्ठाईस बार बैट सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। उनहत्तर मैचेस के हिसाब से देखोगे एक सौ छियासठ रन एवरेज स्कोर है, दो सौ बत्तीस रन हाईएस्ट स्कोर है और लोवेस्ट स्कोर यहाँ पर सतासी रन है। उनहत्तर मैचेस में सत्रह बार ऐसा हुआ है कि एक सौ पचास रन से नीचे का स्कोर बना है, एक सौ पचास से एक सौ सत्तर रन के बीच में उन्नीस बार स्कोर बना है, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में चौबीस बार स्कोर बना है और एक सौ नब्बे से ऊपर जो है यहाँ पर नौ बार स्कोर बना है। वेन्यू पर जो लास्ट मैच खेला गया था ना, जनवरी में खेला गया था, यहाँ पर आप देख सकते हो दो हज़ार तेईस में ही खेला गया था। काफ़ी जो है बेलो स्कोर यहाँ पर मैच रहा था। उसके पहले 150 प्लस बना था, यहाँ पे 200 प्लस बना था, यहाँ पर भी 200 प्लस बना था और इस मैच में I think जो है 180 प्लस जो है यहाँ पर भी जो है बना था, वो हम लिखना भूल गए हैं तो उसको छोड़ दिया है। लास्ट फाइव मैच जो इस वेन्यू पे खेले गए हैं उसका जो है ब्रीफ स्कोर कार्ड यहाँ पर हमने दे रखा है। हेड टू हेड की रिकॉर्ड की बात की जाए, हेड टू हेड में टोटल जो है उन्नीस टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं स्ट्राइकर और थंडर के बीच में। दस बार एडिलेड स्ट्राइकर की टीम ने विन किया है और नौ बार Sydney Thunder की टीम ने विन किया है। इनका जो लास्ट मैच हुआ था ना बीस दिसंबर को हुआ था, ऑलमोस्ट एक साल पहले। थंडर की टीम ने छह विकेट से मैच विन किया था। यहाँ पर स्कोर कार्ड भी आप देख सकते हो। उसके पहले भी जो मैच हुआ था वो भी थंडर की टीम ने विन किया है। तो लास्ट के तीन मैचेस तो भाई Sydney Thunder की ही टीम ने विन किए हैं।
यहाँ पर आप देख सकते हो, सॉरी यहाँ पर थंडर की टीम नहीं, स्ट्राइकर की टीम ने जो है विन किए हैं। एसटीआर का मतलब स्ट्राइकर की टीम ने विन किए हैं और ये दो मैचेस जो है थंडर की टीम ने विन किए हुए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि लास्ट के तीन मैचेस में जो फेवरेट है वो एडिलेड स्ट्राइकर की जो है टीम रही है। दोनों ही टीम की वैसे मैं रिसेंट फॉर्म की बात कर लूँ, एडिलेड स्ट्राइकर अपने लास्ट सीजन के पांचों मैच जो है हार के आ रही है। यहाँ पर इनके लास्ट फाइव मैच आप देख सकते हो, जिसमें तीन बार इन्होंने बैट फर्स्ट किया है और दो बार बैट सेकंड किया है। सारे मैचेस जो है इन्होंने लॉस किए हैं। विकेट्स की अगर बात करोगे, दस विकेट गिरे हैं, दस विकेट गिरे हैं, दस विकेट गिरे हैं, नौ विकेट गिरे हैं। तो इनकी टीम ने लास्ट ईयर जो है काफ़ी विकेट्स जो है खर्च किए थे। दूसरी तरफ अगर मैं बात करूँ थंडर की, थंडर का भी स्टार्ट बढ़िया नहीं रहा। अपना लास्ट वाला मैच ये भी हार के आ रहे हैं। उसके पहले भी अगर आप देखोगे ये मैच लॉस किए थे। लास्ट फाइव मैच Sydney Thunder और एडिलेड स्ट्राइकर दोनों की हमने यहाँ पर दे रखी है। प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं। सबसे पहले हम एडिलेड स्ट्राइकर की प्लेइंग इलेवन देखेंगे। मैथ्यू शॉर्ट के साथ में जैक विदरलैंड आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। वन डाउन पे क्रिस लीन है, उसके बाद एडम होज है, डार्सी शॉर्ट है, जिमी ओवरटन है, जेम्स ब्रेजिंग है, हेनरी नील्सन है, कैमरून बेनक्रॉफ्ट है, सॉरी कैमरून बॉयसी है, उसके बाद है एच ट्रेंटन है और वेस अगार है। तो ये एडिलेड स्ट्राइकर की प्लेइंग इलेवन है। थंडर की प्लेइंग इलेवन की अगर बात की जाए, कैमरून बेनक्रॉफ्ट के साथ में एलेक्स हेल्स आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। वन डाउन पे एम ग्लिक्स हैं, उसके बाद ओलिवियर डेविस हैं, एलेक्स रोज हैं, डेनियल सैम्स हैं, क्रिस ग्रीन है, नाथन मैकेंड्रू है, लैम हैचर है, तनवीर सांगा है और जमान खान है। तो ये थंडर टीम की प्लेइंग इलेवन है। प्लेयर की परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूं, मैथ्यू शॉर्ट, इनके रिसेंट फॉर्म हमने दे रखे हैं, बैट बॉल दोनों से परफॉर्म करते हैं, ठीक ठाक प्लेयर है। अगर आप देखोगे हेड टू हेड में 18 का एवरेज है, लेकिन स्ट्राइक रेट 124 का है। आठ मैचेस में सिर्फ दो ही विकेट मिले हैं। वेन्यू पे 27 मैचेस में सात सौ बयासी रन है, बत्तीस का एवरेज है और 141 का स्ट्राइक रेट, जो कि काफ़ी अच्छा माना जाएगा। बीबीएल कैरियर का भी स्टेट्स आप देख सकते हो। जैक विदरलैंड, ये बंदे को ध्यान में रखिएगा, ग्रैंड लीग की टीम में जो है काम आएगा। क्रिसलिन अब एज हो गई है और जो है ये अब कुछ खास नहीं कर पाते, लेकिन स्टैट्स काफ़ी अच्छे हैं। हेड टू हेड में 43 का एवरेज है। बाकी अगर मैं बात करूं तो ये बंदा अपने दिन पे आपको कमाल करता हुआ नजर आ सकता है। हालांकि ध्यान रखिएगा मोस्ट ऑफ द टीम में इनको ड्रॉप ही करके जाइएगा। एडम होज, ये बंदा अपने दिन पे खेलता है, बाकी जो है कंसिस्टेंट परफॉर्मर नहीं है। डार्सी शॉट, अगर ये बॉलिंग करा देना तो जो है काफ़ी उम्मीद रहेगी, हालांकि इनकी भी एज हो गई है, लेकिन ये बंदा अगर बॉलिंग करा देना तो आप मान के चल सकते हो ट्रम्प कार्ड का भी प्लेयर बन सकता है। वैसे तो पावर हिटिंग के लिए ही जो है रखे गए हैं, नंबर पाँच पे आपको बैट करते हुए नजर आएंगे। ओवरटन एक बहुत ही बढ़िया प्लेयर है और जो है इंग्लैंड के प्लेयर हैं, डेफिनेटली आपको बैट बॉल दोनों करते हुए नजर आएंगे। मेरे हिसाब से बढ़िया ऑप्शन जो है रहने वाले हैं। जेम्स ब्लेजी, भाई इसकी जो है परसेंटेज कम होगी, लेकिन ध्यान रखिएगा परसेंटेज बढ़ेगा इसका सिलेक्शन का, और ये प्लेयर जो है कमाल करते हुए आपको नजर आएगा। अपनी मैक्सिमम टीम्स में जो है जेम्स ब्लेजी को लेकर जाइएगा, क्योंकि ये विकेट्स भी निकालते हैं और साथ ही साथ रन भी करके आपको देते हैं। हैरी नील्सन ग्रैंड लीग की टीम में जो ट्राई करना, बाकी ड्रॉप ही करना। बॉयसे को भी जो है ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई करना, बाकी ट्रेंटन को आप लेके जा सकते हो। रिसेंट फॉर्म भी इनके देख सकते हो, दो विकेट दो विकेट एक विकेट। लास्ट मैच में इनको विकेट्स नहीं मिले हैं, लेकिन हेड टू हेड में देखोगे तीन मैचेस में आठ विकेट हैं, तो बहुत अच्छा रिकॉर्ड है।
वेस अगार गुच्छों में विकेट्स निकालते हैं, ध्यान रखिएगा, जैसे कि ये छः विकेट, यहाँ पर तीन विकेट, यहाँ पर पांच विकेट, गुच्छों में ये बंदा विकेट निकालता है। कंसिस्टेंट परफॉर्मर तो नहीं बोल सकते, लेकिन जो है बंदा जब चलता है तो बाकी कोई नहीं चलता है। अब हम बात करें इनके तो बेंच पे तीन प्लेयर यहाँ पे नजर आ रहे हैं, ब्रेडन डोगेट है, बेन मनांती है, सॉरी दो प्लेयर नजर आ रहे हैं, बेन मनांती और ब्रेडन डोगेट। डोगेट जो है ठीक ठाक ऑप्शन हो सकते हैं अपने दिन पे, आप देख सकते हो कंसिस्टेंट ये भी परफॉर्मर है, विकेट्स लेके जाते हैं। मनांती की अगर मैं बात करूं तो ये कुछ खास जो है परफॉर्म नहीं करते हैं, लेकिन ये दोनों शायद से ना खेलें। थंडर की अगर बात की जाए, बेनक्रॉफ्ट ने 36 रन किए थे, हेल्स जो है जीरो पे आउट हुए। हेल्स का भी अगर मैं बात करूँ ना, 2022 ही इनका बहुत बेकार गया था, 2023 भी कुछ खास जो है रहा नहीं है। तो अब जो है लगभग लगभग टीम से बाहर ही है। और जो है मैं आपको बताऊं कि मोस्ट ऑफ the times ये जो है परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, हालांकि अपने ज़माने के सुपरस्टार प्लेयर रहे हैं और अच्छी अच्छी इनिंग्स के लिए जो है जाने जाते हैं। ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई करना बनता है। मैथ्यू ग्लिक्स लास्ट ईयर अच्छा खेले थे और जो है बढ़िया प्लेयर है, थोड़ा सा रुक कर खेलते हैं, मतलब स्लो खेलते हैं, लेकिन जनरली आपको कुछ स्कोर करके दे देंगे। ओलिवियर डेविस लास्ट मैच में 35 रन किया। एलेक्स रोज एक बढ़िया ऑप्शन है ग्रैंड लीग के लिए। ग्रैंड लीग में ये बंदे को ट्राई करना यार कभी कभार चलता है, लेकिन जिस दिन चलता है अच्छा परफॉर्म करता है। Daniel Sams one of the best option रहेगी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए, बैट बॉल दोनों से परफॉर्म करते हुए नजर आएंगे। हेड टू हेड के 11 मैचेस में अगर आप देखोगे टोटल 17 विकेट्स निकाले हुए हैं। क्रिस ग्रीन, क्रिस ग्रीन का अगर आप देखोगे लास्ट मैच पे 30 रन प्लस एक विकेट, बढ़िया ऑप्शन है। मैकेंड्रू लास्ट मैच में जो है फेल हुए, लेकिन ये भी विकेट टेकिंग ऑप्शन है। जमान खान लास्ट मैच में दो विकेट इनको मिला, तनवीर संघा को तीन विकेट मिला। विकेट्स जो है ये प्लेयर निकालते हैं, ध्यान रखिएगा। ये लास्ट मैच की जो है इनकी बॉलिंग डिटेल्स है, जिसमें चार ओवर जमान खान, तनवीर संघा को मिला और क्रिस ग्रीन को मिला। बाकी सबने जो है ऑलमोस्ट जो है ओवर डिवाइड हुए। यहाँ पर लैम हैचर और जो है नाथन मैकेंड्रू इनके ओवर डिवाइड होंगे। मुझे लगता है डेनियल सेम्स थोड़े से ज़्यादा ओवर यहाँ पर करते हुए आपको नजर आ सकते हैं, हालांकि लास्ट मैच में सिर्फ दो ही ओवर डाला था और इनकी पिटाई भी हो गई थी। पावर प्ले और डेथ में गेंदबाजी कौन करेगा, तो डेनियल सेम्स और क्रिस ग्रीन आपको पावर प्ले में गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। तनवीर सांगा और जमान खान ये जो है आपको डेथ में गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। यहाँ पर आपको बता दूं कि जो है टीम चाहे तो नाथन मैकेंड्रू से भी जो है डेथ में गेंदबाजी करा सकती है। अब बात करते हैं टॉप पिक्स की। टॉप पिक्स यानी कि की प्लेयर, इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन से रहेंगे। नाथन मैकेंड्रू लास्ट मैच में भले ही फेल हुआ, लेकिन बंदे को रखना बढ़िया ऑप्शन रहने वाला है। उसके बाद Daniel Sams, Matthew Short, Jack Weatherald, Jack Weatherald open करें तो डेफिनेटली रखना चाहिए। उसके बाद Darcy Short, Alex Hales open कर रहे हैं, इनको भी अपनी टीम में रखना चाहिए। ओलिवियर डेविस और जेम्स ब्लेजी, ये बढ़िया बढ़िया मैंने आपको आठ प्लेयर बताए हैं, बढ़िया ऑप्शन रहने वाले हैं। इसमें किसको किसको इग्नोर कर सकते हो, इसमें इग्नोर करना है तो एलेक्स हेल्स को कर लो, बाकी अगर मैं बात करूँ तो नाथन मैकेंड्रू को कर सकते हो, यहाँ पर जैक वेदरलैंड को कर सकते हो। तो ये तीन प्लेयर आप निकाल सकते हो। बाकी पांच जो प्लेयर मैंने आपको बताए हैं ना, अपनी मैक्सिमम टीम्स में लेके जाना भाई, ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो या स्मॉल लीग की टीम बना रहे हो। ये बाकी जो पांच प्लेयर हो गए, डेनियल सेम्स हो गए, मैथ्यू शॉर्ट हो गए, डार्सी शॉर्ट हो गए और ओलिवियर डेविस हो गए, जेम्स ब्लेजी हो गए, ये बढ़िया बढ़िया प्लेयर्स हैं, आपको हर समय जो है पॉइंट्स देके जाएंगे।
स्मॉल लीग में सीबीसी अगर आप जा रहे हैं ना, नाथन मैकेंड्रू का नाम यहाँ पे काट दीजिएगा, बाई मिस्टेक यहाँ पर लिखा हुआ है। डेनी, डेनियल सैम्स, मैथ्यू शॉर्ट, ये दो जो है यूनिवर्सल सीबीसी रहने वाले हैं, यानी कि मोस्ट लोगों के। उसके बाद यहाँ पर जैक विदरलैंड को भी कुछ लोग करके आ रहे हैं, तो जैक विदरलैंड को आप जो है ट्राई कर सकते हो। फिलहाल मेरी रिकमेंडेशन रहेगी, इनको इग्नोर भी कर सकते हो क्योंकि मैंने इनको कंसिस्टेंट होते हुए नहीं देखा है। ग्रैंड लीग में मैं अगर बात करूं अपनी तो मैं डार्सी शॉट को कैप्टन करूंगा, एलेक्स हेल्स को करूंगा, डेविस को करूंगा और जेम्स ब्लेजी को तो तीन चार टीम में मैं कैप्टन वाइस कैप्टन करने वाला हूं। Adelaide Stickers की पूरी फुल स्कोर डिटेल और थंडर की पूरी फुल स्कोर डिटेल, दोनों ही टीम की स्कोर डिटेल शेयर करी है, तो इनकी स्कोर डिटेल भी आप यहां पर देख सकते हैं। टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। बाकी अपनी थ्री मेंबर और फोर मेंबर की हम जो है टीम रेडी कर लेते हैं। थ्री मेंबर और फोर मेंबर ही जो है मैं आपको रिकमेंड करूंगा। विकेट कीपिंग सेक्शन से शुरुआत करते हैं। बैनक्रॉफ्ट, ग्लिक्स, आपको दो ऑप्शन मिलती है। बैनक्रॉफ्ट को डायरेक्टली लेके जाओ। ग्लिक्स भी हालांकि वन डाउन पे आएंगे, थोड़ा सा स्लो खेलते हैं, लेकिन ये बंदा जो है आपको तीस पैंतीस रन करके दे सकता है। अगर मैं बात करूं यहाँ पर जो है बैट सेक्शन में, तो बैट सेक्शन में देखो जो मेरी फेवरेट यहाँ पर ऑप्शन रहने वाले हैं वो ओलिवियर डेविस है। बाकी यहाँ पर कुछ खास ऑप्शन नहीं है। आप चाहो तो एलेक्स हेल्स और क्रिस्लिन इनको जो है लेके जा सकते हो, मैं नहीं ले पाया हूँ। मैथ्यू शॉर्ट को लिया है, डेनियल सैम्स को लिया है और क्रिस ग्रीन को लिया है, डार्सी शॉर्ट को लिया है। ओवर टेन अगर खेले ना तो इनको अपनी टीम में लेना है, जेम्स ब्लेजी को लेना है। फिलहाल मैं जेम्स ब्लेजी को भी अपनी टीम में लेके जा रहा हूँ। अगर मैं बात करूं बॉलिंग में तो तनवीर सांगा को अपनी टीम में लिया है और यहाँ पर जमान खान को अपनी टीम में लिया है। साथ ही साथ मैं यहाँ पर अगर बात करूं तो देखो वेस्ट अगर आपको अच्छी ऑप्शन मिलती है, इनको अपनी टीम में लेके चलते हैं। और दूसरी ऑप्शंस की अगर मैं बात करूं तो मैंने ट्रॉन्टन को अपनी टीम में लिया है। सीवीसी की बात करी जाए, नो डाउट डेनियल सिम्स मेरे कैप्टन रहेंगे और वाइस कैप्टन मैथ्यू शॉर्ट रहने वाले हैं। सीवीसी आप रिवर्स भी कर सकते हो, यानी कि जो है आप मैथ्यू शॉर्ट को कैप्टनसी दे सकते हो और डेनियल सिम्स को वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। टीम प्रीव्यू की बात की जाए, पांच प्लेयर मैंने जो है एडिलेड स्ट्राइकर के लिए हैं, छः प्लेयर मैंने थंडर के लिए हैं। बैनक्रॉफ्ट है हमारी टीम में, ओलिवियर डेविस है, मैथ्यू शॉर्ट है, जेम्स ब्लेजी है और सी ग्रीन है, डार्सी शॉर्ट है, डेनियल सेम्स है, वेस अगार है, एच ट्रॉन्टन है, तनवीर संगा है और जमान खान है। तो ये मेरी टीम यहाँ पर कंप्लीट होती है। टीम में अगर कोई भी चेंज होगा मैं आपको Telegram Channel पे बता दूंगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो जो है आपको पसंद आया होगा। दोस्त अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर देना। ऐसे ही चैनल को देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में।